आलो इस्वेश्ट जैसा कि हम लोने पिछले वीडियू लेक्चर में पढ़ा था कि किसी भी सिस्टम की स्टैबिलिटी को चेक करने के लिए क्राइटिरिया क्या होता है और उसका हमने स्पेशल केस वन पढ़ा था कि अगर किसी भी सिस्टम की क्रेटिस्टी क्वेशन का मैट्रिक्स बनाए और फर्स्ट कॉलम पूरा जीरो हो जा रहा है तो उसको हम कैसे सॉल्ट करेंगे अब उसी को करने का एक अल्टरनेटिव मेथ से करें तो या आप उस मेथेड के अलावा भी आपके पास यह ऑप्शन है अल्टरनेटिव मेथेड किसका अगर मार लीजे हमारे पास सपोस कीजे कि कोई क्वेशन दिया हुआ है इस तरह से अभी चलिए जोटा क्वेशन लेते है एस क्यूब प्लस एस प्लस टू इक्वल अब हम इसमें क्या करेंगे जैसे हम लोग अभी तब करते हैं माल लीजे इसका पहले मैट्रिक्स बनाए तो एस क्यूब लिखा हमने एस स्क्वाइर एस वन और एस जीरो ऐसे लिखेंगे अब एस क्यूब हो गया वन और उसके बाद क्या होगा एस स्क्वाइर जो टर्म है नहीं देखें यहां पर एस स्क्वाइर की टर्म नहीं है तो आप एस स्क्वाइर का कोफिशेंट जीरो माल लीजे मतलब क्या हुआ आप इसको ऐसे माल लीजे एस क्यूब फ्लस जीरो इन टुएस स्क्वाइर फ्लस बन इन टुएस प्लस टू इकॉल टू 0 तो अब इससे आप बनायेंगे तो ऑस स्क्वाइर का ओगया जीरो और ये हो गया तू गया आप दीगे पहले का पहला element जी रो आ गया यही problem है न तो इसको solve करने का एक तरीका तो आपको फिछले video lecture में बताया था दूसरा एक और alternate method जो हमने लिखा है वो क्या है कि आप क्या कीजिए इसमें replace 0 0 by epsilon और epsilon क्या है यह आप समझ लिजे very small quantity इससे हमने replace कर दिया तो जब आप इससे replace कर देंगे तो यही भी हम अटा दे रहा है इसको हटा के आप यहां लिख दीजे बाद जब हम लिखेंगे तो क्या आएगा sq, s square, s1, s0 यह जैसे 11 था हमने लिख लिया फिर 0 की जगह epsilon लिख दिया हमने 2 और फिर जो फारुमला आपको जिस दिन आए खुछ नहीं आएगा कुभी यह थर्ड कॉलम हाई ने फिर s0 आप निकालेंगे यह तू आ जाएगा अब आप यह देखिए अब फिर्स्ट कॉलम को आप चेक कीजिए तो क्या होगा कि नंबर आफ साइन नंबर आफ साइन चेंज इन फिर्स्ट कॉलम इन फिर्स्ट कॉलम देखे कितना हो रहा है ठीक है यह आपका देखिए यह पॉस्टिव है यह अच्छा इस इस ए वेरी स्मॉल subjective quantity है यह positive positive integer समढ़ दी, एसे यह positive है यह positive है और यहां पर two में से बहुत स्मौल घटाएंगे तो positive होगा, लेकिन यह negative इसको दूबा दे रहा, तो यह negative है और फिर यहां से फिर यह positive है, यानि दो बार change ओ रहा है एक बार यहां से यहां negative हो हो रहा है और फिर नीगेटिव से यहां पॉस्टिव हो रहा है यानि दो बार साइन चेंज हो रहा है तो नंबर ऑफ रूट्स क्या हो गए नंबर ऑफ रूट्स इन राइट हाउप राइट हाफ और एस प्लेन कितने हागय है तो आगए अब जो रूट आपके राइट हाब में आ घए तो system क्या होगा और system अनिस्टैबिल होगा सीधी थी बात है तो आपको पता चल गया system अनिस्टैबिल है । इस तरह से आप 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 एफिसाइलन मान के भी जब दीरो आ जाए तो आप एफिसाइलन देखिएगा एफिसाइलन क्या है इस इस वेरी इसमॉल पॉस्टिव इंडिजर यह ध्यान रखिएगा तो ऐसे भी आप इन क्वेश्चन को कर जकते हैं ठीक कि आपको यह क्लियर हो गया होगा कोई डाउट कोई केंफ्यूजर ने तो आप मेंशन करिए कमेंट लाइन में ठीक है या मुझे मैसेज करिएगा तो मेल पर सारे सोशल लिंक्स पड़े हुए हैं तो मैं इसको हलागि इसमें तो ऐसी प्रॉब्लम आएगी नहीं अब हम लोग बात करते हैं यह तो स्पेशल केस वन हो गया जब फर्स्ट कॉलम का किसी भी रोग का पहला एलिमेंट जीरो हो जा रहा है अब आज हम लोग बात करते हैं स्पेशल केस्टू की या हम लिखते हैं कि राउथ हरविट्स क्राइटेरिया और इसमें लेते हैं स्पेशल केस्टू सेकंड केस लेते हैं ठीक है इसमें क्या होगा कि सेकंड केस में क्या होता है कि विन एन रो आफ रूप टेबिल इस जीरो लंनी वुन रो पूरी रो ही जीन हो जा रही जो जो रो फिर गरफ तो पहलों जीन constructive है ये हैं इसे भी टीर इस प्रेंप bunu one row of root table is zero, it indicates that the equation has at least one pair of roots which lie radially opposite each other and equidistance from origin. तो पहले जिस तो यह समझ लिजे कि यह जो special case 2 होता है, इसका मतलब क्या होता है? अगर कोई भी पूरी एक row zero हो जा रही है root table में, इसका मतलब यह होता है, मैं repeat कर रहा हूँ. It indicates that the equation has at least one pair of roots which lie radially opposite each other and equidistance from origin. यह मतलब होता है इसका. तो फिर इसको solve कैसे करते हैं? इसको फिर हम इस्तेमाल करते हैं auxiliary auxiliary polynomial का. ठीक है? अभी auxiliary polynomial क्या होता है? इसको भी हम आगे समझेंगे कि यह the polynomial whose coefficients are the element of the row just above the row of zeros in root array, in root array, is coordinate auxiliary polynomial. तो जो row zero हो जा है, उसके just उपर वाली row के जो coefficient है, उससे आप जो polynomial बनाएंगे, वो auxiliary polynomial के लाती है. यह तो हो गए इसकी theory. आप क्या करिए? अब आप आजाईए सीधे इसके एक example पे तो आपको clear हो जाएगा. माल लीजे हमने कहा, यह question दिया हुआ है, कि S की power 5, plus 2 S की power 4, plus 24 S cube, plus 48 S square, minus 25 S, minus 50 equal to 0. sorry, 50 है, वहाँ पे हमने 5 equal to 0 कर दिया है. इसको कर दीजे, 50 equal to 0. यह characteristic equation दी हुई है, किसी भी system की, और इसकी हमको stability check करना है. तो stability check करने के जैसे हम राव तहरे बनाते हैं, वैसी हम इसको बनाना शुरू करते हैं, तो हमने लिखा S की power 5, 4, 3, 2, 1, 0. ठीक, अब 5 को पोपिजेंट हो गया 1, फिर 24, फिर माइनस का 25, यह आया, यह हो गया 2, फिर 48, और फिर माइनस का 50, यह आ गया. अब जब आप calculate करना शुरू करोगे formula से, तो आप देखो कि यह भी 0 आ गया, फिर यह भी 0 आ गया, यह पूरी रो ही 0 हो गई, अब इसके बाद क्या करें, तो जब यह case आ जाता है, विएंटाइर रो बिकम जीरो, तो उसके पहले वाली जो equation है, ठीक है, उससे क्या कीजिए, आप auxiliary polynomial बनाईगे, यह as मतलब auxiliary polynomial, क्या बनेगी, यहां से देखें, 2 ठीक है, 2s की power 4 हो जाएगा, फिर, प्लस का 48s square, माइनस का 50, यह auxiliary auxiliary, polynomial हो गई, इसको क्या कीजिए, आप differentiate कर देएगे, as की respect में differentiate कर देएगे, तो 4 दुनी 8, 8s cube आ गया, और यह हो गया, 48 दुनी 96, यह आ जाएगा, और अब क्या कीजिए, कि यह जो coefficient आएगे, यह और यह, इसको उठाके आप यहां रख देंगे, ठीक है न, फिर गाड़ी आगे चल देंगे, तो जब इसको उठाके आप यहां पर रखेंगे, तो यह आपकी जो route हरे हो जाएगी, वो हो जाएगी, s की power 5, s की power 4, s की power 3, s की power 2, s की power 1, s की power 0, जैसे लिखा था, आपके लिख लिजे, यह 1, 24, माइनस का 25, यह कितना है, 2, 48, और माइनस का 50, अब s की जगए, जो coefficient आया थे, क्या आया था, 8 आया था, और 96 आया था, यह लिख लिजे, फिर आप आगे चल दीजे, तो यह आजाएगा, है क्लीट करके 24, यह आजाएगा, माइनस 50, फिर करीड करीए, यह आजाएगा, 112.6, यह नहीं आएगा, फिर उसके बाद आगे चलीए, यह आजाएगा, माइनस 50, यह आज़िए, अब आप क्या करेंगे, देखिये पहला कॉलम देखिये, फिर से number of sign chain कितना है, number of sign chain in first कॉल कि फस्ट कोलम यह आपका पॉसिटिव से एक है कि कि सकड़ Táклад है Eight Ap में एक फोल हो गया है कि छो एक पोल तो हो गया इसका मतलब क्या हो गया इसका हो गया कि system unstable है ठीक है अब उसके बाद यह आ गया राइठ आप में एक ओल आ गया इसका मतलब system जो है आपका वो unstable हो गया तो इस तरह से इस method से भी आप जो है कि जो special case 2 का method है इससे आप system की stability चेक करते हैं अब इसमें auxiliary polynomial का क्या रोल है और इसका क्या importance है यह हम लोग next lecture में discuss करेंगे तो आई होग कि आपको यह clear हो गया होगा कोई doubt कोई confusion है तो comment line कीजिए और अगर वीडियो content पसंद आ तो प्लीज वीडियो को share कीजिए like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए और notification bell को on कर दिए ताकि next video की information आपको तुरण मिल जाए thank you